प्रधानमंत्री Narendra Modi शंघाई में भारत समुदाय को संबोधित करने के बाद कल को मंगोलिया की राजधानी उलन बटोर पहुँच गए। पीएमओ से ने ट्वीट कर इसकी जानकारी दी है। पीएमओ ने ट्वीट में लिखा है कि किसी भारतीय प्रधानमंत्री की पहली मंगोलिया यात्रा अब शुरू होती है। वहीं PM मोदी ने भी वहाँ पहुंचकर ट्वीट करते हुए हेलो किया है। साथ ही एक फोटो भी शेयर की है। तीनों देशों की यात्रा में मंगोलिया मोदी का दूसरा पड़ाव है। मोदी मंगोलिया जाने वाले पहले प्रधानमंत्री हैं। मंगोलिया में लोकतंत्र की 25वीं सालगिरह के ऐतिहासिक मौके पर पहुँचे मोदी रविवार को पहली बार वहाँ की संसद को संबोधित करेंगे। यहाँ दो दिवसीय प्रवास के दौरान वह मंगोलिया के राष्ट्रपति सकिगिन इल्डबर्ट से मुलाकात कर सहयोग, व्यापार और निर्माण के क्षेत्र में कई समझौते करेंगे।
We have also agreed that India will help establish a cyber security center in Mongolia's defense and security establishment. But trade and investment relations are modest. We recognize that there are physical limitations, but we agree that economic growth in our two countries is opening up new opportunities. There is huge potential in civil nuclear sector, mining, healthcare, pharmaceuticals and dairy. We should also explore the possibilities of using digital technology to expand our economic relations. I convey to Prime Minister that we greatly value our international partnership, which is based on our friendship, shared spiritual heritage and democratic values. These also provide solid foundation for our cooperation in our region. In a reflection of our commitment to further deepen our relationship, we have decided to upgrade our comprehensive partnership to strategic partnership. We also agreed to renew our treaty and friendly relations and cooperation.
वहीं तीन दिवसीय चीन की यात्रा के आखिरी दिन PM मोदी ने भारतीय समुदाय के लोगों से मुलाकात की। यहाँ प्रधानमंत्री को सुनने के लिए चीन के अलग अलग हिस्से से लोग आए हुए थे। कार्यक्रम में मोदी के पहुँचने पर लोगों ने मोदी मोदी के नारे लगाए। कार्यक्रम में पहुँचने के बाद PM ने सभी भारतीयों को नमस्कार किया। उसके बाद भीड़ ने भी भारत माता की जय के नारे लगाकर प्रधानमंत्री का जोरदार स्वागत भी किया। PM ने कहा कि आज चीन में भारतीय खुशी से जिंदगी व्यतीत कर रहे हैं। आप लोगों को देखकर मुझे खुशी हो रही है। प्रधानमंत्री Narendra Modi ने चीन में भारतीय समुदाय के लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि पूरी दुनिया को ताजुब है कि चीन में रह रहे भारतीय इतने आराम और शांति से कैसे रह रहे हैं। भारतीयों के बीच पहुँचे PM मोदी ने कहा कि आज से ठीक एक साल पहले चीन में रहने वाले भारतीय लोकसभा चुनाव का रिजल्ट पूछ रहे थे। पिछले साल आज ही के दिन हर कहीं एक ही बात थी, दुख भरे दिन बीते रे भैया, सुख भरे दिन आए रे।
जिन लोगों को लगता है कि मोदी एक साल में इतना सारा क्यों किया, मोदी शरीर से भले एक साल में किया हो, लेकिन दरअसल मोदी ने 30 साल के पुराने काम को पूरा करने के लिए प्रयास किया। ये पूंजी निवेश डॉलर पाउंड वाला नहीं है, ये पूंजी निवेश अपनी युवा पीढ़ी को वो तैयार कर रहे हैं, भारत की तरफ देखने का नजरिया कैसा हो। और इसलिए चीन के मेरे तीन दिन के प्रवास में दो यूनिवर्सिटी में जाकर के विद्यार्थियों को मिलने का कार्यक्रम, ये अपने आप में मेरी पूरी यात्रा का सबसे अद्भुत कार्यक्रम मैं मानता हूं, जहां मुझे मुझे युवा पीढ़ी से मिलने दिया गया है। विश्व में भारत की पहचान बनाने में हमारे प्रोफेशनल 20-22 साल के नौजवानों ने बहुत बड़ा कमाल का काम कर दिया है। सारी दुनिया को अजूबा हुआ कि ये हिंदुस्तान के पास टैलेंट है। और अभी अभी जब मार्स मिशन सफलतापूर्वक पार किया, मंगलायन पर भारत के युवकों को जो सफलता मिली है, उसके कारण विश्व हमारी युवा शक्ति, हमारे टैलेंट के प्रति आकर्षित हुआ है। हम दोनों को जोड़ने के लिए हजारों वर्ष की सांस्कृतिक विरासत है, हम अलग नहीं रह सकते। पीपल टू पीपल कांटेक्ट बढ़ेगा, उतनी हमारी ताकत बढ़ेगी। हम हमारी विरासत पर गर्व न करें, हमारी शक्ति पर गर्व न करें, तो दुनिया में कोई नहीं करता है। कोई मां मोहल्ले में अपने बेटे को दिन रात डांटती रहे, कहीं भी खड़ा है मां आकर के डांट दे, कहीं खेल रहा है तो मां आकर के डांट दे, तो मोहल्ले के बच्चे उस बच्चे को कभी स्वीकार करेंगे क्या? स्वीकार करेंगे क्या? जिस बच्चे को उसकी मां ही दिन रात डांटती है, उस बच्चे को दोस्त लोग भी स्वीकार नहीं करते। एक साल के भीतर भीतर चाहे World बैंक हो, आईएमएफ हो, दुनिया की कोई भी रेटिंग एजेंसीज हो, एक स्वर से दुनिया ने क्या कहा है? भारत का सात प्रतिशत से भी ज्यादा ग्रोथ, सेवन परसेंट से भी ज्यादा ग्रोथ, सारी दुनिया कह रही है कि India आज विश्व का सबसे तेज गति से आगे बढ़ने वाला देश है।
खबरों की दुनिया में आइए। हमारे साथ कहीं भी और कभी भी जुड़िए। हम मिलेंगे Facebook पर, हम दिखेंगे यूट्यूब पर, हमें फॉलो कीजिए Twitter पर। खबरों के साथ बने रहिए रात दिन।